सर्दियों के मौसम में एक बूड़ी औरत अपने घर के कौने में ठंड से तड़प रही थी जवानी में उसके पती का देहान थो गया था घर में एक छोटा बेटा था उस बेटे के उजबल भविशे के लिए उस मा ने घर गर जाकर काम किया काम करते करते बहुत ठक जाती थी लेकिन फिर भी आराम नहीं करती थी हमेशा एक बात याद करके फिर काम में लग जाती थी कि जिस दिन बेटा लायक हो जाएगा तभी आराम करेगे देखते देखते समय बीट गया मा बुड़ी हो गई और बेटे को एक अच्छी नौकरी मिल गई कुछ समय बाद बेटे की शादी कर दी और एक बच्चा हो गया अब बुड़ी मा बहुत खुश थी उसके जीवन का सबसे बड़ा सपना पूरा हो गया उसका बेटा लायक हो गया अब उसका बेटा उसकी हर खुवाईश पूरी करेगा लेकिन ये क्या बेटे और बहु के पास मा से बात करने तक का वक्त नहीं होता था बस इतना फर्क पड़ा था मा के जीवन में कि पहले वो बाहर के लोगों के जूटे बरतन दोती थी अब अपने बेटे और बहु के पहले वो बाहर के लोगों के कपड़े दोती थी अब अपनी बहु और बेटे के फिर भी खुश थी क्योंकि अलाग तोस्की थी सर्दियों का मौसम आ गया था एक टूटी चार पाई पे घर के बिलकुल बाहर वाले कमरे में एक फटे कम्बल में सिमटकर मा लेटी थी और सोच रही थी कि आज बेटा आएगा तोस्के कहूंगी तेरी मा को बहुत ठंड लगती है एक नया कम्बल ला कर दे दे शाम को बेटा घर आया तो माने बोला बेटा ठंड बहुत है मुझे बहुत ठंड लगती है और बात ठंड की नहीं है मैं बुरी हो गई हूँ इसलिए सरीर में जान नहीं है इस फटे कम्बल में ठंड रुकती नहीं है बेटा कल एक कम्बल लाके दे दे बेटा गुस्से से बोला इस महीने घर के राषण में और बच्चे के एड्मिशन में बहुत खर्चा हो गया है पोते को स्कूल में एड्मिशन कराना है कुछ पैसे हैं लेकिन उस बच्चे का स्वेटर लाना है तुमारी बहु के लिए एक शौल लाना है तुम तो घर में ही रहती हो सहन कर सकती हो हमें बाहर काम करने के लिए जाना होता है सिर्फ दो महिने की सरदी निकालो अगली सरदी में देखेंगे बेटे की बास सुनकर मा चुपचाप उस कंबल में सिमठकर सो गए अगली सुबह देखा तो मा अब इस दुनिया में नहीं थी बेटे ने सब को खबर दी कि मा अब दुनिया में नहीं है सब रिष्टेदार दोस्त पड़ोसी इखटे हो गए बेटे ने मा की अंतिम यात्रा में कोई कमी नहीं छोड़ी थी मा की बहुत बढ़िया अर्थी सजाई थी बहुत मैंगा शौल मा को उड़ाया था सारी दुनिया अंतिम संसकार देखकर कह रही थी हमें भी हर जन में भगवान ऐसा ही बेटा मिले मगर उन लोगों को क्या पता था कि मरने के बाद भी एक मा धंड से तड़प रही थी सिर्फ एक कंबल के लिए सिर्फ एक कंबल के लिए दोस्तों अगर आपके माबाप आज आपके साथ हैं तो आप बहुत भात्यशाली हैं आज आप जो भी कुछ हो वो उनी की मेहनत और आशिरवास से हो जीते जी